हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज मैं आपको Building Materials में Bricks की मोस्ट इंपोर्टेंट एमसीक्यू करवाऊंगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का lecture. Question number 1, the standard size of brick as per Indian standards is. Indian standards के अकॉर्डिंग ब्रिक का स्टैंडर्ड साइज होता है, क्या होता है वो हमें बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 19 centimetre into 9 centimetre into 9 centimetre. C option यहाँ करेक्ट हो जाएगा। यहाँ इसका डायग्राम दिया हुआ, दिया हुआ है ब्रिक का, यहाँ इसका साइज यहाँ मेंशन किया हुआ है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड पर। क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या है, the nominal size of brick as per Indian standards is. Indian standards के अकॉर्डिंग ब्रिक का नॉमिनल साइज हमको बताना है क्या होता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 20 centimetre into 10 centimetre into 10 centimetre. A option यहाँ करेक्ट हो जाएगा। नॉमिनल साइज ऑफ ब्रिक का मतलब होता है जो हमारी ब्रिक, जो ब्रिक होती है, स्टैंडर्ड जो ब्रिक का साइज होता है, उस स्टैंडर्ड ब्रिक के साइज में 1 सेंटीमीटर हम क्या कर लेते हैं, मोटाई की थिकनेस को ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पर इसका जो आंसर है वो ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पर। What should be the weight of a standard brick. Standard brick का वेट होना चाहिए, वजन होना चाहिए, भार होना चाहिए, कितना वेट होना चाहिए उसका वो हमें बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 3 किलोग्राम। बी ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ पर। The term frog means. Frog का मतलब क्या है हमको यहाँ बताना है, फ्रॉग का क्या अर्थ है, उस फ्रॉग ब्रिक में फ्रॉग का अर्थ क्या होता है वो हमें यहाँ बताना है। तो देखो यहाँ ऑप्शन दिया हुआ है सी वाले ऑप्शन में, सी वाले ऑप्शन में क्या दिया है, a depression on the face of the brick. Brick के फेस पर जो डिप्रेशन होता है, डिप्रेशन का मतलब जो दबा हुआ पोर्शन होता है, उस दबे हुए पोर्शन को क्या बोलते हैं हम, फ्रॉग बोलते हैं। यहाँ डायग्राम बना हुआ है ब्रिक का, आप देख सकते हो यहाँ पर फ्रॉग ऊपर का जो ब्रिक के ऊपर का टॉप सरफेस है वहाँ पर दिया हुआ है, फ्रॉग बना हुआ है, उसे क्या बोलते हैं, फ्रॉग बोलते हैं। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 5 पर। The full brick which is laid with its length parallel to face of the wall is called. Brick की फुल, जो फुल ब्रिक है उस फुल ब्रिक की क्या लेंथ है, तो उस लेंथ क्या है, ब्रिक के लेंथ दीवार के पैरेलल हम रखते हैं, दीवार की लेंथ के पैरेलल उसको, अ, रखते हैं ब्रिक को, उसको क्या बोलते हैं, उस ब्रिक की उस लेंथ को हम क्या बोलते हैं वो हमको बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा स्ट्रेचर हो जाएगा, उसे स्ट्रेचर बोलते हैं। तो बी ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। स्ट्रेचर को हम क्या करते हैं, दीवार की जो लेंथ है उसके पैरेलल रखते हैं। तो सी यहाँ बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, स्ट्रेचर इसका आंसर हो जाएगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 6 पर। The I S classification of bricks is based on. Bricks का I S classification based है, किसके ऊपर बेस्ड है वो हमको यहाँ बताना है। यहाँ 3 पॉइंट दिए, इन 3 पॉइंट में से हमको बताना है, ठीक है। तो इसका जो आंसर है देखो क्या हो जाएगा, यहाँ सी ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। सी ऑप्शन में क्या दिया है, first and third are correct हो जाएगा, यानी कि जो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ वाला भी पॉइंट है वो करेक्ट, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और तीसरा वाला यहाँ क्या दिया, डायमेंशनल टॉलरेंस दिया, ये भी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 7 पर। क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 7 क्या है, in the process of brick manufacturing.
The pug mill is used in which of the following operation. Brick manufacturing के प्रोसेस में, यानी कि जो ब्रिक, जो ईंटों की जो निर्माण प्रक्रिया है, उसमें पग मिल का यूज निम्नलिखित किस ऑपरेशन के लिए किया जाता है वो हमको यहाँ बताना है। ठीक है, इन चार ऑप्शन में से हमको बताना है कि पग मिल का हम जो यूज कर रहे हैं ब्रिक निर्माण की प्रक्रिया में, उस पग मिल का क्या, किस लिए हम इसका यूज करते हैं। तो इसका जो आंसर है क्या हो जाएगा, टेम्परिंग हो जाएगा। सी ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। पग मिल का यूज हम किस लिए करते हैं, टेम्परिंग के लिए करते हैं। ठीक है, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर एट पर। क्वेश्चन नंबर एट क्या है, the function of iron oxide in brick is to. Brick में, ब्रिक में आयरन ऑक्साइड का क्या फंक्शन है वो हमको यहाँ बताना है कि आयरन ऑक्साइड क्या काम करता है ब्रिक में, उसका फंक्शन क्या है। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा इम्पार्ट कलर। ठीक है, क्या हो जाएगा इसका आंसर, इम्पार्ट कलर हो जाएगा। यानी कि ब्रिक में जो आयरन ऑक्साइड है वो क्या काम करता है, इम्पार्ट कलर, उसका फंक्शन क्या है कि कलर को देता है वो। ठीक है, तो सी ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। अब आती है क्वेश्चन नंबर नाइन पर। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है, consider the following stage in the manufacturing of bricks. तो यहाँ नीचे तीन स्टेज दी हुई हैं, उस स्टेज, उस, उस स्टेज में से हमको बताना है कि ब्रिक निर्माण की जो स्टेज है उस स्टेज में से कौन सी यहाँ पर उनका सीक्वेंस बताना है। देखो लिखा है नीचे the correct sequence of these stage in the manufacturing of bricks, यानी कि इनका सीक्वेंस क्या होगा, करेक्ट सीक्वेंस क्या होगा, सही सीक्वेंस वो हमको बताना है। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी वाला ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा, first comma third comma second हो जाएगा। तो फर्स्ट पे क्या है, वेदरिंग सबसे पहली स्टेज आती है, और वेदरिंग के बाद क्या आती है, टेम्परिंग वाली स्टेज आती है, और उसके बाद क्या आती है, यहाँ मोल्डिंग वाली स्टेज आती है। यहाँ इसी ऑप्शन में से, इसी पॉइंट में से हमको बताना था, इसका आंसर हो जाएगा सी वाला ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर टेन पर। क्वेश्चन नंबर टेन क्या है, consider the following operations of preparation of brick earth. Brick earth के प्रिपरेशन में, यानी कि जो ब्रिक अर्थ हम बना रहे हैं, ब्रिक, ब्रिक अर्थ का मतलब क्या होता है, ब्रिक बनाने के लिए जो हम क्ले के तैयार कर रहे हैं, जो मिट्टी तैयार कर रहे हैं, उसके यहाँ पर क्या दिए हैं, ऑपरेशन दिए हुए हैं। ऑपरेशन, इन पांच ऑपरेशन में से हमको क्या बताना है, उनका करेक्ट सीक्वेंस बताना है, इनका करेक्ट सीक्वेंस क्या होगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा, five comma one comma two comma four comma three हो जाएगा। सबसे पहले कौन सी है, यहाँ पर कौन सा ऑपरेशन होगा, अनसॉइलिंग होगा। अनसॉइलिंग के बाद हम क्या करते हैं, डिगिंग करते हैं, और डिगिंग के बाद हम क्या करते हैं, वेदरिंग करते हैं, वेदरिंग के बाद हम ब्लेंडिंग करते हैं, और सबसे लास्ट में हम क्या करेंगे, टेम्परिंग करेंगे। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए वाला, ए ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा।